Hello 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 and welcome back. कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आइए करते हैं एक और बेहतरीन सेशन की शुरुआत। आज हम लोग क्या देखने वाले हैं? लास्ट टाइम का रिमेनिंग टॉपिक, एक टॉपिक छूट गया था पिछली क्लास में जो था रिफ्रैक्शन एट कर्व्ड सरफेस। तो सबसे पहले बात करेंगे रिफ्रैक्शन एट कर्व्ड सरफेस की, फिर शुरुआत करेंगे लेंसेज की और इसके बेसिस पे देखेंगे कुछ सवाल। तो चलिए करते हैं शुरुआत। हमने बात की रिफ्रैक्शन की। रिफ्रैक्शन क्या होता है? जब कभी लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर करती है तो उसकी ऑप्टिकल डेंसिटी चेंज होने के कारण, मटेरियल की डेंसिटी चेंज होने के कारण लाइट को अपने ओरिजिनल रास्ते से भटकना पड़ता है, डिविएट होना पड़ता है, और यही प्रक्रिया कहलाती है रिफ्रैक्शन। हमने बात की ग्लास स्लैब की, ग्लास स्लैब के लिए रिफ्रैक्शन देखा, एपरेंट डेप्थ का कॉन्सेप्ट देखा। अब हम बात कर रहे हैं कि यदि मैं आपको एक कर्व्ड सरफेस दे दूं, कैसी कर्व्ड सरफेस? मान लीजिए कि ये दो तरह की कर्व्ड सरफेसेस मैं आपके सामने बना रहा हूं और जो मैं डेरिवेशन करवाऊंगा वो जनरल डेरिवेशन है। फॉर्मूला जो आएगा वो हर तरह की कर्व्ड सरफेस के लिए एप्लीकेबल होगा, वैलिड होगा। अब ये एक प्रकार की कर्व्ड सरफेस है आपके सामने और ये दूसरी प्रकार की कर्व्ड सरफेस है आपके सामने। अभी जो मैं डेरिवेशन बता रहा हूं बहुत ध्यान से देखते चलना सभी लोग, क्योंकि यहीं से हम लोग आगे फिर बातों को बढ़ाएंगे और लेंस मेकर्स फॉर्मूला डिराइव करेंगे। ठीक है, अब मान लीजिए कि यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, इस ऑब्जेक्ट की इमेज हमको बनानी है। ये रेज निकली, एक नॉर्मल ड्रॉप कर दीजिए, एक नॉर्मल ड्रॉप कर दीजिए। मान लीजिए ये नॉर्मल है, ठीक है, ये नॉर्मल है। नॉर्मल कहाँ पे कट करती है प्रिंसिपल एक्सेस को? नॉर्मल जो है सेंटर ऑफ कर्वेचर पे कट करती है। बहुत शानदार, बहुत बढ़िया। तो ये इंसिडेंट रे निकली और ये इसकी फाइनल इमेज बन गई। ये क्या है मेरे भाई? ये फाइनल इमेज है। ठीक, इस पॉइंट को आपने कह दिया पोल। ओके, इस सिचुएशन में, इस सिचुएशन में हमको चाहिए एक रिलेशन, हमको चाहिए एक रिलेशन, हमको चाहिए एक रिलेशन किस किस के बीच में? हमको चाहिए एक रिलेशन you, we और आर के बीच, you, we और आर के बीच में हमको चाहिए एक रिलेशन you, we और आर, इन पैरामीटर्स के बीच में। और हाँ, डेफिनेटली वो रिलेट कर दे, कैसा रिलेशन जो कि रिलेट कर दे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ मीडियम या तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ जो भी वो मटेरियल है और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जहां से लाइट आ रही है।
अब आपके सामने ये टास्क है, सिर्फ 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 देखते चलना है, सुनते चलना है, ठीक है। आपके सामने ये टास्क है, ये टास्क है आपके सामने। हम लोग निकालेंगे रिलेशन, ठीक है, साथ साथ में निकालेंगे। एक रिलेशन निकालूंगा, हर तरह की कर्व्ड सरफेस के लिए वैलिड होगा। बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर किताब में तो चार फॉर्मूले दिए हैं कि जब, जब ऑब्जेक्ट रेयरर मीडियम में हो, जब इमेज डेंसर मीडियम में बने तो अलग फॉर्मूला, जब ऑब्जेक्ट डेंसर मीडियम में हो इमेज रेयरर मीडियम में बने तो अलग फॉर्मूला, जब उस प्रकार की रिफ्रैक्टिंग सरफेस हो तो अलग फॉर्मूला, जब इस प्रकार की रिफ्रैक्टिंग सरफेस हो तो अलग फॉर्मूला। मैं बोलता हूँ हटाओ अलग, जीवन कितना कॉम्प्लिकेट करें, ऑलरेडी इतनी सारी चीज़ें लाइफ में, एक फॉर्मूला सीखेंगे पूरा काम हो जाएगा। अब मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि इंसिडेंस, एंगल ऑफ इंसिडेंस कहाँ है? क्या ये नॉर्मल लाइट है? हाँ जी है। क्या ये इंसिडेंट रे है? क्या ये इंसिडेंट रे है? हाँ जी है। क्या ये रिफ्रैक्टेड लाइट है? हाँ जी है। तो क्या ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है? हाँ जी है, बिल्कुल है। क्या ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है? हाँ जी बिल्कुल है। अब मैं इन तीन एंगल्स का कुछ नाम दे रहा हूं, अल्फा, बीटा और गामा। अल्फा, बीटा और गामा, ठीक है, देखते चलना। मैं अप्रॉक्सीमेशन ले रहा हूं, मैं क्या अप्रॉक्सीमेशन ले रहा हूं, मैं क्या अप्रॉक्सीमेशन ले रहा हूं, मैं अप्रॉक्सीमेशन ले रहा हूं, अप्रॉक्सीमेशन ये ले रहा हूं। ये जो एंगल है, एंगल जो एंगल है वो बहुत छोटा है, और छोटे एंगल के लिए हमको मालूम है कि थीटा बराबर साइन थीटा बराबर टेन थीटा होता है। बिल्कुल होता है, बिल्कुल होता है, बिल्कुल होता है, होता है या नहीं? अब देखो रेयरर डेंसर इन सारी चीज़ों में उलझने के बदले मैं सिर्फ इतना आपसे कहूंगा कि आप दो बातों पे फोकस करें। सुनिए, की पॉइंट्स क्या क्या मैं क्लियरली बोल रहा हूं, की पॉइंट्स क्या क्या है मैं क्लियरली बोल रहा हूं। मैं बात करूंगा म्यू वन की। म्यू वन वो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है <clears throat> जहां से लाइट आ रही है, जहां से लाइट आ रही है। मैं ये भी नहीं कह रहा हूं कि ऑब्जेक्ट कहां रखा है, मैं क्या कह रहा हूं बस उस पर ध्यान देना। Mu one refractive index of medium from which light is coming, light is coming. जैसे कह रहा हूं वैसे ही समझना, वैसे ही लिखते चलना। उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जहां से लाइट आ रही है और म्यू टू जहां पे लाइट जा रही है। Mu two refractive index of the medium, okay, where statement complete कर लेना, light is going. Mu one कहां से आ रही है, म्यू टू कहां से जा रही है, म्यू वन कहां से आ रही है, म्यू टू कहां पे जा रही है। <clears throat> ठीक है, एंगल के बारे में आपने कहा कि जो एंगल है वो छोटा है, एंगल जो है वो छोटा है, तो एंगल अगर छोटा है तो थीटा बराबर साइन थीटा बराबर टेन थीटा, हाँ या ना, यस और नो? हाँ जी बिल्कुल। चलिए चलिए अब आइए ज़रा इस बात को आगे बढ़ाएं। ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है, एंगल ऑफ इंसिडेंस को थीटा वन लिखा हुआ है, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन को थीटा टू लिखा हुआ है, और ये एंगल अल्फा, बीटा और गामा। क्योंकि स्मॉल एंगल अप्रॉक्सीमेशन हम लगा रहे हैं तो अब हम स्नेल्स लॉ लगा के ये लिख सकते हैं। स्नेल्स लॉ क्या कहता है? Mu one sine i equal to mu two sine r. तो हमने लिख दिया म्यू वन, हमने लिख दिया mu one times of sine i, i लिख दो या थीटा वन लिख दो, कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। Mu two sine r, r लिख दो या थीटा टू लिख दो, कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। ओके, ठीक है ये बात। अब देखिए <clears throat> एंगल अगर छोटा, साइन थीटा बराबर टेन थीटा आप लिख सकते हो, अभी अभी हमने देखा। तो मैं सीधे क्या लिख रहा हूं, चलो उसके भी पहले साइन थीटा को हमने लिख दिया थीटा, साइन थीटा को हमने लिख दिया थीटा। अब हम यूज कर रहे हैं एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी। सुना है क्यों मेरे भाई? एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी क्या कहती है ये प्रॉपर्टी? ये कहती है कि <clears throat> एक्सटीरियर <clears throat> एक्सटीरियर एंगल का सम, एक्सटीरियर एंगल की value sum of interior angles के बराबर होगी। एक्सटीरियर एंगल की value sum of interior angles के बराबर होगी। जैसे <clears throat> ये एक्सटीरियर एंगल है, ये इसके दो इंटीरियर एंगल्स हैं, है क्या? बिल्कुल है। देखो जरा ट्रायंगल को, ये रहा ट्रायंगल, देखो जरा ट्रायंगल को, ये देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो, अरे देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो, समझ रहे हैं आप बात, समझ रहे हैं क्या हो रहा है? Theta one equal to alpha plus beta, क्या लिख दिया आपने थीटा वन को? थीटा वन को क्या लिख दिया? अल्फा प्लस बीटा। यहां लिख रहा हूं मैं mu one times of alpha plus beta, बहुत शानदार, equals to mu two times of theta two को मैं क्या लिख दूंगा? Beta equal to theta two plus gamma, लिख देता हूं यहाँ पे थीटा वन बराबर Alpha plus beta, beta equal to theta two plus gamma. ठीक, थीटा टू को लिख दिया बीटा माइनस गामा। अब छोटे एंगल के लिए टेन थीटा बराबर साइन थीटा बराबर थीटा, तो आप लोग अल्फा को क्या लिख सकते हो, अल्फा को लिख सकते हो परपेंडिकुलर। ये पॉइंट पी है तो ये भी ऑलमोस्ट पी ही है, वो छोटी सी गैप है वो। तो यहाँ पे हमने लिख दिया mu one times of alpha, alpha को लिखा टेन अल्फा, टेन अल्फा को लिखा opposite upon base, tan alpha को लिखा opposite upon base, opposite upon base, ठीक है। डिस्टेंस कितना है बेस का, ओपी, ओपी, बहुत शानदार। बीटा को लिख दिया अपोजिट अपॉन बेस, बेस का डिस्टेंस कितना है पीसी, है ना। कन्वेंशंस बाद में पुट करूंगा मैं, अभी जो बोल रहा हूं वो लिखते जाओ। डिवाइडेड बाय पी सी, बहुत शानदार। डब्बे में डालो, equal to mu two times of, वापस से क्या आ रहा है, ये बीटा आ रहा है, यानी कि M P divided by P C minus gamma, gamma क्या आएगा, tan gamma, opposite upon base कितना बनेगा बोलते जाओ, एम पी बटा पी आई, एम पी बटा पी आई, एम पी बटा पी आई। क्यों भाई, ठीक या नहीं? गया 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 गया, निपट गया, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। अब देखो इक्वेशन को मैं कैसे अरेंज कर रहा हूं। इक्वेशन को मैंने लिख दिया mu two upon P C, ठीक है, mu one upon P O, लिख देते हैं इसको एक बार, पहले पहले लिख देते हैं mu one upon O P plus mu one upon P C, ठीक है, <clears throat> equal to mu two upon P C minus mu two upon P I. बस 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 बस, इस इक्वेशन को देखो भाई, सभी लोग इस इक्वेशन को देखो, देख रहे हो, देख रहे हो, है ना। अब देखो मैं इसको क्या कर रहा हूँ, कुछ भी नहीं कर रहा हूँ मैं, पीसी पीसी वाली टर्म एक साथ ले जा रहा हूँ, पीसी पीसी वाली टर्म एक साथ ले जा रहा हूँ, इसको उस तरफ ले गया, ये mu two by P I को इस तरफ ले गया मैं लेफ्ट हैंड साइड, तो यही इक्वेशन हमको दिखने लगी कुछ ऐसी, कैसी, इसको उधर ले जाओ, इसको उधर ले जाओ, mu two by P I plus बन जाएगा ना उधर जाके, बिल्कुल बन जाएगा, plus mu one by O P, बिल्कुल बढ़िया, equal to mu two by P C minus mu one by P C, तो mu two minus mu one by P C. खेल खत्म, खेल खत्म हो चुका है। जनरल फॉर्मूला निकाला है मैंने, अभी तक एक भी साइन कन्वेंशन रखा नहीं है यहाँ पे।
अब रखने जा रहा हूं, अब रखने जा रहा हूं, step by step systematic approach towards study. देखो इसको बोलते हैं, देखो इसको सामने लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? Mu two by P I, mu two by P I, P I कितना है? पी आई कितना है? वी है, प्लस या माइनस, प्लस या माइनस। सर साइन कन्वेंशन क्या होते हैं? Along the direction of incident light it is taken as positive. ये देखो along the direction of incident light आप we measure कर रहे हो, तो वी को हम पॉजिटिव लेंगे या नेगेटिव लेंगे? बोलना पड़ेगा, चुप नहीं बैठना, मुक्का पड़ जाएगा। जल्दी बोलो क्या लेंगे इसको हम लोग? पॉजिटिव लेंगे। क्या लेंगे? पॉजिटिव लेंगे। तो पी आई को मैंने प्लस we रख दिया, पी आई को मैंने प्लस we रख दिया। कहाँ लिखूँ इसके बाद? अगले पेज पे लिखूँ, यहीं लिख दूँ? चलो अभी अभी देख लो, पहले कन्वेंशंस बता रहा हूँ। पी आई को आपने प्लस we लिखा, ठीक है, है ना। और ओपी को क्या लिखा? ओपी को क्या लिखोगे? इस तरफ जा रहे हो लेफ्ट हैंड साइड, तो क्या बन जाएगा ये? माइनस you बन जाएगा, ठीक है। पीसी को क्या लिखोगे? इस तरफ जा रहे हो, पी ओ को हमने लिख दिया माइनस you और पी सी को हमने लिख दिया प्लस का आर। देख लो, देख लो, यही इक्वेशन क्या बन जाएगी? Mu two by V minus mu one by U equal to mu two minus mu one by R. ये वैल्यूज यहाँ पे उठा के रखो। अब मैं एक ब्लैंक पेज ले रहा हूँ, अब मैं एक ब्लैंक पेज ले रहा हूँ, ये ब्लैंक पेज ले लेते हैं, ऊपर खींच लिया हमने ब्लैंक। अच्छा अंदर क्या इक्वेशन बनी है हमारी? हमारी इक्वेशन बनी है, हमारा जनरल फॉर्मूला एक कर्व्ड रिफ्रैक्टिंग सरफेस के लिए आया है ये mu two by V minus mu one by U equal to mu two minus mu one divided by R. अच्छा, ये है जनरल फॉर्मूला, ये जनरल फॉर्मूला है। और मैं ये <clears throat> सुन लो, ये फॉर्मूला हर रिफ्रैक्टिंग सरफेस के लिए वैलिड है, हर सिचुएशन के लिए वैलिड है, प्रोवाइडेड आपने फॉलो किए हैं प्रॉपर साइन कन्वेंशंस, ठीक है।
म्यू टू उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जहां पे लाइट जा रही है, म्यू वन उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जहां से लाइट जा रही है, R radius of curvature of the curved surface. अब मैं उम्मीद करता हूं कि इतनी बात आपको मालूम है कि हमने अभी रेडियस ऑफ कर्वेचर पॉजिटिव क्यों लिया, क्योंकि हम लोग रेडियस ऑफ कर्वेचर यहां मेजर कर रहे हैं, हम लोग ऐसे मेजर कर रहे हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर, हम लोग ऐसे मेजर कर रहे हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर, और ये है इंसिडेंट लाइट की डायरेक्शन, और ये है इंसिडेंट लाइट की डायरेक्शन, और ये है रेडियस ऑफ कर्वेचर। ठीक है, इसलिए आपने आर कैसा लिया यहाँ पे, इसलिए आपने आर लिया पॉजिटिव। ठीक है, अगर ये सिचुएशन है, अगर ये सिचुएशन है तो इसके लिए, इसके लिए यहां मेजर करोगे ना, यहां मेजर करोगे नेगेटिव। ठीक है, क्योंकि ये है इंसिडेंट लाइट। ध्यान रहेगा सभी को। <coughs> लिख लो जल्दी लिखो, काम की बात है। चलिए डन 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 हो गया। आइए बातों को बढ़ा देते हैं आगे। साइन कन्वेंशन हमको ऑलरेडी मालूम है क्या होते हैं साइन कन्वेंशन। अगर ये डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट लाइट है, अगर ये डायरेक्शन ऑफ इंसिडेंट लाइट है और आप इसकी डायरेक्शन में मेजर कर रहे हैं तो जो डिस्टेंसेज आप मेजर करेंगे वो पॉजिटिव होंगी, यानी इस सिचुएशन के लिए आर की वैल्यू पॉजिटिव होगी। अगर इंसिडेंट लाइट की डायरेक्शन वैसे तो हम लोग नहीं लेते हैं कभी इस डायरेक्शन में, लेकिन आपको दे दी हो, चेंज कर दिया डायरेक्शन ऑफ द ऑब्जेक्ट, तो इसी सिचुएशन में ये आर नेगेटिव हो जाएगा, क्योंकि किंग कौन है, पहले ही बताया था incident light is the king, उसी के हिसाब से डिसाइड होंगे सारे कन्वेंशंस। ओके, अगर ये इंसिडेंट लाइट है और आप इस डायरेक्शन में मेजरमेंट कर रहे हैं तो नेगेटिव, और अगर ये इंसिडेंट लाइट है इस डायरेक्शन में मेजर कर रहे हैं तो पॉजिटिव। मेरा मानना है कि इसको मैं कुछ लिखने की बात नहीं है, दिमाग में छपने की बात है। इसको कितना भी लिख लो, जब तक अप्लाई नहीं करोगे न्यूमेरिकल्स में तब तक क्लैरिटी नहीं आएगी प्लस माइनस की। ठीक है, चलिए अब ये जो फॉर्मूला मैंने आपको दिया है ये वैलिड है हर तरह की, हर तरह की सरफेस के लिए, इवन फॉर प्लेन सरफेसेस। लेकिन अगर हम प्लेन सरफेस की बात करेंगे तो यही एक्सप्रेशन में आर की वैल्यू हमको इनफाइनाइट रखनी पड़ेगी। प्लेन सरफेस के लिए आर कितना होता है, इन्फिनिटी होता है। कितना होता है, इनफाइनाइट होता है। ठीक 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 मेरे भाई। तो प्लेन सरफेस के लिए यही फॉर्मूला आपको कुछ ऐसा दिखेगा, mu two by V minus mu one by U equal to mu two minus mu one by infinity, one by infinity zero होता है, तो mu two by V minus mu one by U equal to zero, यानी mu two by V equal to mu one by U. Okay, और कहीं ना कहीं देखा जाए तो ये वही फॉर्मूला है जो आप रियल डेप्थ एपरेंट डेप्थ में पढ़ते समझते आए हो, कि वही तो है ही और क्या ही है। ये रखा कहाँ है ऑब्जेक्ट, दिख कहाँ रहा है, ठीक है। चलिए anyways that's not the agenda right now. बातों को बढ़ाते हैं आगे, बातों को बढ़ाते हैं आगे, एक सवाल करते हैं। अभी अभी हमने जो पढ़ा है ताज़ा ताज़ा कॉन्सेप्ट, उस पर करके देखते हैं एक सवाल। दो केसेस आपके सामने हैं, केस नंबर वन और केस नंबर टू। सबसे पहले करो केस नंबर वन, सबसे पहले करो केस नंबर वन, उसका आंसर निकालो, फिर करो केस नंबर टू, है ना। और अगर सही आ जाए तो चैट सेक्शन में बताना ज़रूर। <clears throat> मैं सॉल्व कर रहा हूँ, आप लोग मेरा मत देखना, मैं आपका नहीं देखूंगा, ठीक। चलिए, तो an air bubble in glass, glass का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको दे के रखा है 1.5। An air bubble in glass, glass का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे के रखा है 1.5, situated at a distance of 3 centimetre from a spherical surface, from a spherical surface of diameter 10 centimetre. बहुत बढ़िया। As shown in the figure, at what distance from the surface will the bubble appear? मतलब आपको वी निकालना है। देखो पहली सिचुएशन को सॉल्व करते हैं। क्या क्या दे के रखा हुआ है आपको? ऑब्जेक्ट दे के रखा है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दे के रखी है, कितनी दे के रखी है। अब देखिए इंसिडेंट लाइट की डायरेक्शन ये होगी, मेजरमेंट यहाँ से होगी, यू की वैल्यू लेंगे माइनस थ्री सेंटीमीटर, वी की वैल्यू आपको निकालना है, रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना ले लोगे आप लोग, किस डायरेक्शन में मेजर कर रहे हो, इस डायरेक्शन में मेजर कर रहे हो, तो रेडियस ऑफ कर्वेचर बन जाएगा माइनस का five centimetre. Sir mu one mu two कौन है बेटा? म्यू वन लाइट जहां से आ रही है, म्यू टू लाइट जहां पे जा रही है, जहां पे, कहां पे जा रही है लाइट, लाइट कहाँ जा रही है, लाइट कहाँ जा रही है, देख के बताओ ना। Light mu one, light air में जा रही है, ग्लास से जा रही है, तो म्यू टू की वैल्यू लाइट जहां जा रही है उसको मैंने वन ले लिया, म्यू वन की वैल्यू मैंने ले ली वन पॉइंट, ठीक है, ठीक <clears throat> क्लियर है ये बात? बताइए, इतनी बातें क्लियर है सभी को? क्या बन जाएगा ये, क्या बन जाएगा ये? आइए सब्सटीट्यूट करते हैं expression, mu two by V minus mu one by U equals to mu two minus mu one divided by R. आइए डेटा सब्सटीट्यूट करते हैं, <clears throat> आइए डेटा सब्सटीट्यूट करते हैं। म्यू टू, म्यू टू यानी वन डिवाइडेड बाय वी, divided by V, mu two by V निकालना है, वी तो निकालना है हमको, माइनस म्यू वन कितना है, mu one one point five by U, U कितना है minus three equal to mu two minus mu one यानी पॉइंट फाइव यानी one by two divided by R, R की वैल्यू है माइनस फाइव। तो ये एक्सप्रेशन आपके सामने आया है भाई, ये एक्सप्रेशन आपके सामने आया है। कितना बन जाएगा ये, सॉल्व कर लेते हैं इसको, वन बाई वी, इसको तीन बाय दो लिख दिया, वन बाय दो बन गया वो, वन बाय दो नहीं one by two, <laughs> one by दो, three by two, three three मर गए, वन बाई टू उस तरफ गया, माइनस वन बाई टू बना, माइनस वन बाई टेन, तो ये कितना आ गया, ये बन गया टेन और ये ऊपर बन गया माइनस का फाइव माइनस का वन, ये है वन बाई वी। तो वी की वैल्यू कितनी आ गई, वी की वैल्यू कितनी आ गई, वी की वैल्यू कितनी आ गई, वी की वैल्यू आ गई माइनस का पाँच बटा तीन, यानी वी की वैल्यू आ गई माइनस का वन पॉइंट कितना सिक्स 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 सिक्स। ठीक है, <clears throat> निकालो तो तुम्हारा भी यही आया क्या, क्यों तुम लोगों का भी यही आया क्या कि कुछ और आया है, जल्दी बोलो, किस किस का यही आया है, सबका यही आया है? चेक कर लो एक बार कैलकुलेशन, हो सकता है कि मैंने कोई गड़बड़ करी हो, हो सकता है कि कहीं कोई गड़बड़ कर दी हो, देख लो ध्यान से। <clears throat> कैलकुलेशन चेक कर लीजिए सभी लोग ध्यान से। ठीक है, तो फिर बातें बढ़ाते हैं आगे, चलिए अगले पे आते हैं। अच्छा एक second, mu two minus mu one, ओ ओ ओ ओ ओ एक छोटी सी मिस्टेक हुई है, mu two minus mu one होगा one minus one point five, जो कि होगा, जो कि होगा माइनस माइनस पॉइंट फाइव, और आर भी माइनस है तो ये प्लस होगा, ये प्लस होगा, ये प्लस होगा, तो ये प्लस होगा, तो ये एक छोटा सा चेंज इसमें आएगा, छोटा सा चेंज इसमें आएगा। हमने mu two minus mu one by R में म्यू टू की जगह म्यू वन रख दिया था गलती से, म्यू टू है वन, म्यू वन है वन पॉइंट फाइव, तो ये बनेगा one minus one point five, one minus one point five divided by R, और आर की वैल्यू है माइनस फाइव, तो ये टर्म बनेगी, ये टर्म बनेगी प्लस की, क्योंकि ये minus one by two minus point five है ना, डिवाइडेड बाय फाइव, तो ये ऐसी टर्म बन रही है। ठीक है, ये प्लस का वन बाई टेन आ रहा है, प्लस का वन बाई टेन आ रहा है, ठीक है, प्लस वन बाई टेन है ये। अब यहाँ पे कितना बन गया, v की वैल्यू क्या आ गई, v की वैल्यू आ गई टेन बाई फोर।
टेन बाय माइनस का टेन बाय फोर यानी माइनस का टू पॉइंट फाइव, ओके, नेगेटिव है मतलब इसी तरफ है, और टू पॉइंट फाइव यानी कहाँ बन जाएगी इमेज, इमेज कुछ यहाँ बन जाएगी, कुछ यहाँ इधर कुछ, ठीक है, मतलब ये जो इमेज है ये डिस्टेंस कितनी है, ये टू पॉइंट फाइव है। तो पहले केस का आंसर आ गया टू पॉइंट फाइव। अब दूसरे केस में सिर्फ एक चेंज आने वाला है, सुन लो मेरी बात, ऑब्जेक्ट इमेज सिर्फ एक चेंज आने वाला है आर में। आर की वैल्यू यहाँ पे आप कितनी लोगे, प्लस का फाइव लोगे, आर की वैल्यू प्लस फाइव लोगे, तो इक्वेशन में सिर्फ इस जगह पे चेंज आएगा, इक्वेशन में सिर्फ एक चेंज आएगा और वो कुछ ऐसा होगा, मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ, आर की वैल्यू प्लस फाइव कर दो उस जगह पे, तो बाकी सब एज इट इज़, बाकी पूरे calculations as it is, one by V plus one point five by three equal to minus का वन बाई टेन। तो इस बार वो आंसर आएगा, इस बार आंसर आएगा माइनस का वन पॉइंट सिक्स सिक्स, ठीक है, इसको कैलकुलेट करके देख लीजिए, इस बार आंसर आएगा माइनस का वन पॉइंट सिक्स सिक्स समथिंग। सिर्फ एक चेंज था दोनों में आर का, ठीक है। चलिए नोट कर लीजिए तेज रफ्तार में, नोट कर लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक। चलिए बातें बढ़ाते हैं आगे, let's take the discussion ahead. एक और बढ़िया सवाल है आपके सामने, पढ़ो जरा सवाल को, क्या कहता है ये। Calculate the value of refractive index mu for the given situation. अब देखिए इंसिडेंट रेज कहाँ से आ रही हैं, अनंत से आ रही हैं, कहाँ पे जा रही है, मीडियम में जा रही है, और फाइनल इमेज कहाँ पे बन रही है, फाइनल इमेज प्लस का टू आर पे बन रही है, है ना। अगर ये रिफ्रैक्टिंग सरफेस है तो ये पोल है, और क्या मेजरमेंट चल रहे हैं, ये मेजरमेंट चल रहे हैं, ओके, टू आर लिया। तो आप लोग क्या लिख देंगे इस सिचुएशन के लिए, इस सिचुएशन के लिए आप लिख देंगे one by mu two, sorry mu two by V minus mu one by U equals to mu two minus mu one by R. तो mu two by V, mu two यानी म्यू बाई वी, वी की वैल्यू ले ली टू आर, ठीक है, minus mu one by U, U की value infinity, equal to mu two minus mu one, mu one air है, ठीक है, divided by R, R plus R बनेगा। बहुत बढ़िया, कितना आ गया एक्सप्रेशन आपका, आपका एक्सप्रेशन आ गया mu by two R equal to mu minus one by R गया, तो mu equal to two mu minus two, ठीक है। तो ये कितना बन जाएगा, म्यू की वैल्यू टू आ गई यहाँ से, नोट कर लो, म्यू की वैल्यू टू आ गई। आसानी कहेंगे इस सवाल को, तो इजी था, कोई बड़ी बात नहीं है। म्यू की वैल्यू आपने निकाल ली टू। अब बातें बढ़ा सकते हैं हम लोग हमारे आगे के डिस्कशन की तरफ। एंड here we go. अब हम शुरू कर रहे हैं लेंसेज। ओके, अब अगर मैं बात करूं लेंस होता क्या है, लेंस एक ऐसा सिस्टम है, लेंस एक ऐसा सिस्टम है जिसमें दोनों साइड, दोनों साइड रिफ्रैक्टिंग होती हैं, जिसमें दोनों साइड्स रिफ्रैक्टिंग होती हैं। अब दोनों साइड्स के रेडियस ऑफ कर्वेचर्स सेम भी हो सकते हैं, अलग-अलग भी हो सकते हैं। ऐसा भी संभव है कि दो में से एक सरफेस जो है उसको आप प्लेन कर दो, एक सरफेस को आप रिफ्रैक्टिंग रखो, लेकिन एक कम से कम कर्व्ड होनी ज़रूरी है। ठीक है, अब ये ऐसा ऐसा, ये भी लेंस है, ये भी लेंस है। तो सबसे पहले तो लिखते हैं कि भैया लेंस है क्या, है ना। बेसिक डेफिनेशन दे रहा हूं आपको लेंस की, ये रही लेंस की डेफिनेशन। क्या कहते हैं हम लोग लेंस के बारे में? हम कहते हैं कि a lens is a portion of transparent material with two refracting surfaces. दो रिफ्रैक्टिंग सरफेस हैं जिनमें से कम से कम एक कर्व्ड है, such that at least one is curved with refractive index of material being different from surrounding. काफी कॉमन सेंस की बात है कि उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आसपास के मटेरियल के सराउंडिंग के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से अलग होना चाहिए। चलिए <clears throat> बहुत बढ़िया। A thin spherical lens with refractive index greater than that of surrounding behaves as convergent lens or convex lens, that is converges parallel rays. Okay, क्या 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 कह रहे हैं हम लोग कि अगर आपके सामने अलग है ये सिचुएशन देके रखी, अगर आपको इस प्रकार की मैंने लेंस दे दी जिसके लिए central part, central part thicker है, सेंट्रल पार्ट थिकर है, थिक सेंट्रल पार्ट मोटा है, जाड़ा है, ठीक है, तो इस सिचुएशन में जो पैरेलल रेज आएंगी, जो पैरेलल रेज आएंगी उनको ये क्या करेगा, कन्वर्ज करवाएगा एक पॉइंट पे, और वो पॉइंट क्या कहलाएगा, वही पॉइंट तो कहलाएगा फोकस, वही पॉइंट तो कहलाएगा फोकस। और वहीं पे दूसरे एंड पे हमने डेफिनेशन दे दी एक ऐसी लेंस की जिसका जिसका सेंट्रल पार्ट थिन है, तो इसमें यदि आप, इसमें यदि आप रेज भेजते हो तो देखते हैं इसका कैसा बिहेवियर होगा। इसके लिए यदि आप रेज भेजते हो तो कैसा बिहेवियर होगा। आपने रेज भेजी parallel to the principal axis, अब ये क्या करेगा, ये डाइवर्ज करेगा। कहाँ करेगा, कुछ ऐसे इसने डाइवर्ज कर दिया, ऐसे इसने डाइवर्ज कर दिया, तो क्या एक्चुअल में इमेज बन रही है? बिल्कुल नहीं बन रही। एक्चुअल में इमेज बन रही है क्या? नहीं बन रही। तो आप क्या करोगे, खींच तान के इमेज बनाओगे, ऐसे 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 ऐसे। तो ये जिस पॉइंट पे आपने इसको खींच के इमेज बनवाई वो पॉइंट क्या कहलाएगा? वो पॉइंट कहलाएगा फोकस। ठीक है, तो यहाँ से हम डेफिनेशन दे रहे हैं फर्स्ट और सेकंड प्रिंसिपल फोकस की, तो जरा ध्यान से देखना। Principal focus, first focus, first focus, first focus क्या है? First principal focus is the point on the axis where an object should be placed so that the image is formed at infinity. मैं ऑब्जेक्ट को कहाँ रख दूं प्रिंसिपल एक्सिस पे, ताकि उसकी जो इमेज है वो कहाँ पे बने? वो अनंत पे बने, इन्फिनिटी पे बने। वो कहाँ बने? वो इन्फिनिटी पे बने। ठीक है, मैं फॉर्मूला वगैरह भी कुछ नहीं बोल रहा हूँ, कुछ नहीं देखना है फॉर्मूला, कुछ भी नहीं रटना है, सिर्फ एक फॉर्मूला रटना है जो कि मैंने आपको डिराइव करवाया, mu two by V minus mu one by U equal to mu two minus mu one by R. दुनिया की हर चीज़ जितने फॉर्मूले आएंगे सब निकाल लोगे। ये फॉर्मूला कैसे निकला, रख दो, म्यू वन कितना फोकल लेंथ के बराबर, सॉरी you one कितना, यू कितना फोकल लेंथ के बराबर, वी कितना इन्फिनिटी, उठा के रख दो, ये आ गई, ये आ गई आपके सामने एक और फॉर्मूला, ये आ गया एक और फॉर्मूला, ये आ गया एक और फॉर्मूला। बच्चे इसको लिख लेते हैं नोट्स में, कह रहे ये कौन सा फॉर्मूला था, वो कौन सा फॉर्मूला था, ये ये केस, ये वो केस, कुछ नहीं करना ऐसे पागल बने, कुछ भी नहीं, कुछ नहीं रटना ही है। डेफिनेशन पढ़ लो बस, फर्स्ट प्रिंसिपल फोकस क्या है, सेकंड प्रिंसिपल फोकस क्या है। सेकंड प्रिंसिपल फोकस वो है कि अगर आप इन्फिनिटी से रेस भेजो तो वो किसी पॉइंट पे फोकस करेंगी, किसी पॉइंट पे मिलेंगी, और वो जिस पॉइंट पे मिलेंगी वो पॉइंट कहलाता है, वो पॉइंट कहलाता है, वो पॉइंट कहलाता है, बोलना पड़ेगा, मैं ही बोलता रहूं क्या, क्या कहलाता है वो, वो कहलाता है सेकंड प्रिंसिपल फोकस, वो कहलाता है। ठीक, क्लियर है बात, सौ प्रतिशत क्लियर। चलिए बहुत शानदार। लेंस के बारे में हमने क्या कहा, लेंस के बारे में हमने काफ़ी बातें कही। सेंट्रल पार्ट अगर थिनर है लेंस का तो वो बिहेव करती है as what kind of lens, as convergent, as divergent lens, या तो कॉनकेव लेंस, या तो कॉनकेव लेंस। चलिए बहुत बढ़िया, आपके सामने पिक्चर आ रही है। अगर आर वन आर टू अलग अलग, अगर आर वन और are to अलग अलग तो ये कहलाती है बाई कॉन्वेक्स लेंस। अगर R one R two same तो ये कहलाती है इक्वी कॉन्वेक्स लेंस। अगर एक सरफेस इनफाइनाइट दूसरी सरफेस are, एक सरफेस पैर, एक सरफेस प्लेन और दूसरी सरफेस कर्व्ड, तो ये कैसा कर्व, कैसा कर्वेचर है, ये कॉन्वेक्स का कर्वेचर है और एक प्लेन है, प्लेनो कॉन्वेक्स। ठीक है, एक कॉन्वेक्स सरफेस, उसके अंदर एक कॉन्केव सरफेस, तो कॉन्केव ओ कॉन्वेक्स मतलब कॉन्वेक्स के अंदर कॉन्केव, ठीक है। Bi concave, bi concave, equi concave, R R same, ठीक है। एक प्लेन कर दो प्लेनो कॉन्केव, और, और कॉन्केव के अंदर कॉन्वेक्स, यानी कॉन्वेक्स ओ कॉन्केव, कॉन्वेक्स अंदर है कॉन्केव के। ये चित्र इंपॉर्टेंट है, ये लिख लो। <clears throat> मैं चाहूंगा कि आप ये बनाएं तेज रफ्तार में, सभी लोग बना लीजिए जल्दी। डन डना डन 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 डना डन डन, हो गया। चलिए, ऑप्टिकल सेंटर क्या पॉइंट है? ऑप्टिकल सेंटर वो पॉइंट है जहां पे से यदि आप, यदि आप किसी भी लाइट को भेजते हैं तो वो अनडिविएटेड पास करती है, वो अनडिविएटेड पास करती है, वो अनडिविएटेड पास करती है, ठीक है। ऑप्टिकल सेंटर वो पॉइंट है जहां से आप यदि किसी भी लाइट को कैसे भी भेजते हो तो वो बिना डिविएट हुए, बिना रिफ्रैक्ट हुए पास कर जाती है, फिर चाहे किसी भी प्रकार की लेंस क्यों ना हो। मिरर के लिए हमारा रेफरेंस पॉइंट होता था पोल, लेंस के लिए हमारा रेफरेंस पॉइंट है ऑप्टिकल सेंटर। चलिए, प्रिंसिपल एक्सिस हमको मालूम है, एक ऐसी लाइन किसी भी, किसी भी लेंस के लिए अगर मैं बात करूं तो एक ऐसी लाइन जो कि पास करती है ऑप्टिकल सेंटर और, और परपेंडिकुलर होती है लेंस के। जैसे ये देखो, ये कहां से पास कर रही है? ये ओ से पास कर रही है, लेकिन ओ से तो इनफाइनाइट लाइंस पास कर सकती हैं, बिल्कुल कर सकती है, लेकिन ये लेंस के कैसे है? परपेंडिकुलर है। लेंस से कैसे है ये? परपेंडिकुलर है। तो ये क्या है? ये है, ये है क्या? ये क्या है? ये है प्रिंसिपल एक्सिस, और ये प्रिंसिपल एक्सिस पे ही लाई करते हैं दोनों सेंटर्स ऑफ कर्वेचर, ठीक है, दोनों सेंटर्स ऑफ कर्वेचर, दोनों साइड, दोनों साइड्स के सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। चलिए, प्रिंसिपल फोकस, लेंस के पास दो फोकल पॉइंट होते हैं, पता है हमको, बिल्कुल पता है कि ये एक रिफ्रैक्टिंग सरफेस, ये दूजी रिफ्रैक्टिंग सरफेस, तो दोनों रिफ्रैक्टिंग सरफेसेस के करस्पॉन्डिंग, दोनों कर्व्ड सरफेसेस के करस्पॉन्डिंग दो फोकल पॉइंट्स होने चाहिए। तो first focal point is an object point on the principal axis to which image is formed at infinity. मतलब वही बात आ गई कि आपने इस पॉइंट पे ऑब्जेक्ट रखना है और जो इमेज बनेगी, जो इमेज बनेगी वो इन्फिनिटी पे बनेगी।
कहाँ पे बनेगी? इन्फिनिटी पे बनेगी। ठीक, क्लियर है बात? <clears throat> चलिए बातें बढ़ाते हैं आगे। सेकंड फोकल पॉइंट क्या है? सेकंड फोकल पॉइंट क्या है? Second focal point is an image point on the principal axis corresponding to which the object lies at infinity. मतलब अगर मान लीजिए कि एक कॉन्वेक्स लेंस की बात करें, आपने ऑब्जेक्ट रखा है इन्फिनिटी पे, यदि आपने ऑब्जेक्ट रखा है इन्फिनिटी पे तो वो किस पॉइंट पे कन्वर्ज करवाएगा रेस को? वो कन्वर्ज करवाएगा एक पॉइंट पे जो कहलाएगा सेकंड प्रिंसिपल फोकस। और यही बात अगर हम लोग कॉन्केव लेंस के लिए करें तो भेजो ज़रा पैरेलल रेज, भेजो ज़रा पैरेलल रेज, क्या करवाएगा ये? डाइवर्ज करवा देगा। अब एक्चुअल में रेज मिल रही है क्या कहीं पे? नहीं मिल रही है। एक्चुअल में रेज मिल रही है क्या कहीं पे? नहीं मिल रही है। तो आप क्या करवाओगे इनको? खींच तान के मिलवाओगे, मिलवा दो इनको, मिलवा दो, पीछे पीछे खींचा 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 खींचा, ये जिस पॉइंट पे मिल रही है कहलाएगा second focus. Done <clears throat> done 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 done. चलिए बहुत बढ़िया। अब आ रहे हैं हमारे आज के मेन मुद्दे पे, मेन डिस्कशन पे, सबसे सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट डिस्कशन पे आज के। कुछ ब्लैंक पेजेस ले लें हम लोग ऊपर से, पहले ही लगने वाली ज़रूरत। ये हम लोग आ गए आज इस पे, कौन से डिस्कशन पे? लेंस मेकर फॉर्मूला के डिस्कशन पे। <clears throat> पानी पी लिया जाए, आप लोग भी पी लो। चलिए तो फिर बातें बढ़ाते हैं आगे। <clears throat> लेंस मेकर फॉर्मूला। अब हमने जो चर्चा की थी, सुनना ध्यान से बातें, हमने जो चर्चा की, जो कर्व्ड सरफेस पे हमने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला निकाला ना, कर्व्ड सरफेस के लिए हमने जो फॉर्मूला अभी डिराइव किया, कौन सा कौन सा फॉर्मूला बता रहा हूँ, mu two by V minus mu one by U equal to mu two minus mu one by R. बस वही फॉर्मूला मैं दो बार लगाने वाला हूँ और आपका पूरा काम हो जाएगा, आपका पूरा काम हो जाएगा। पहले देख लो कि अप्रोच क्या है, किस तरह से हम लोग सोच रहे हैं, क्या सोच रहे हैं हम लोग, देख लेना पहले, कोई बड़ी बात नहीं है। ऐसे बताऊंगा कि एक बार में अगर आपने ध्यान से सुन ली सारी बातें और एक बार मेरे साथ कर लिया, जीवन में दोबारा आपको इस पर समय नहीं इन्वेस्ट करना पड़ेगा, वरना बच्चे बहुत उलझते हैं इसमें, क्या प्लस क्या माइनस। दिया भी किताबों में ऐसे ही होता है कि यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा है तो इसको प्लस लो, वहाँ पे रखा है माइनस लो, इसके इसके लिए ये फॉर्मूला, उसके इसके लिए फॉर्मूला, दिमाग खराब हो जाता है। मेरा तो बहुत दिमाग खराब होता था बारहवीं में। फिर उसके बाद मैंने डिराइव की एक बहुत बढ़िया बेहतरीन टेक्निक जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, देखना ज़रा, ठीक है।
ये, ये लेंस है, ये लेंस है। इसके लिए हमको फॉर्मूला, इसके लिए हमको फॉर्मूला डिराइव करना है, है ना। इसके लिए हमको फॉर्मूला डिराइव करना है, बिल्कुल करना है। अब मैं ये कह रहा हूँ, मैं क्या कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि मान लो ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है और यहाँ इसकी फाइनल इमेज बन रही है। ध्यान तो सुनना, ये पॉइंट ऑब्जेक्ट है और ये इसकी फाइनल इमेज है, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि जो इमेज बनने की प्रक्रिया है उसको दो बार में आप पूरी करो, दो हिस्सों में पूरी करो। सबसे पहले रिफ्रैक्शन होगा फर्स्ट सरफेस पे, फिर रिफ्रैक्शन होगा सेकंड सरफेस पे। अगर सेकंड सरफेस नहीं होती तो इमेज कहीं और बनती, इमेज कहीं और बनना चाहती थी, थी, चाहती थी, बिल्कुल इमेज तो कहीं और बनना चाहती थी, इमेज यहां बनना चाहती थी, लेकिन उसको फिर से कन्वर्ज करके आपने यहां बनवा दिया। दो कन्वर्जिंग सरफेसेस है ना, बिल्कुल है। अगर ये सरफेस नहीं होती तो इमेज कुछ आगे बनती, कुछ कहीं आगे बनती, ठीक है। Now what am I saying? I am saying that you are aware about a formula. आपको एक फॉर्मूला पता है, mu two by V minus mu one by U equal to mu two minus mu one by R. पता है ना? बिल्कुल पता है। और आपको ये भी पता है कि म्यू टू यानी वो मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है जहां पे लाइट जाती है, म्यू वन यानी वो जहां से लाइट आती है। आर की भी इंफॉर्मेशन है आपके पास। यही एक्सप्रेशन हम लगाने वाले हैं, यही एक्सप्रेशन हम लगाने वाले हैं दो बार, यही एक्सप्रेशन हम लगाने वाले हैं दो बार, ठीक है। कैसे दो बार? ऐसे दो बार। मतलब मैं ये मान रहा हूं कि ये जो पूरी लेंस है ये इन दोनों का समेशन है, दिस प्लस दिस, ये दोनों मिलके बनाएंगे फाइनल इमेज, ये दोनों मिलके बनाएंगे फाइनल इमेज। पहले ऑब्जेक्ट मैंने रखा हुआ मान लिया इधर ओ पे, और मान लेते हैं कि इमेज बन रही है I one पे, इसी पॉइंट I one पे। अगर संसार में सेकेंड कर्व्ड सरफेस नहीं होती तो ये पूरा सिस्टम आपको ऐसा दिखता, तो ये पूरा सिस्टम आपके लिए तो कुछ ऐसा ही होता है ना। और आप इमेज कहाँ पे बनवा देते? डॉटेड लाइन से ज्वाइन करता हूँ इसको, डॉटेड लाइन से ज्वाइन कर देता हूँ इसको, ठीक है। इमेज आप बनवाते I one पे, लेकिन क्योंकि यहाँ पे दूसरी कर्व्ड सरफेस भी थी तो इमेज, तो इमेज जो है I one पे ना बन के बनी किधर? बनी आई पे। I one पे ना बन के कहाँ बनी? I one पे ना बन के कहाँ बनी, I one पे, ना बन के कहाँ बनी, कुछ आई पे बनी। बस बस ये एनालिसिस में लगाने वाला हूँ, अब ये एनालिसिस में लगाने वाला हूँ, ठीक है। तो ये हमने पूरा जो हमारे सामने एक लेंस थी उसको हमने इन दो हिस्सों में ब्रेक किया और इसमें अब हम लगाने वाले हैं दो बार सेम फॉर्मूला। कौन सा वाला सर? ये वाला, ये फॉर्मूला, ठीक है। जरा देख लो आपकी लेंस को, U V R, R one कह दो, आर टू कह दो। ये क्या है? ये वी वन है। ये क्या है? ये वी वन है, वी वन, ठीक है। अब सुनना, पहले हम लोग लगा रहे हैं, पहले हम लोग लगा रहे हैं कौन सी सरफेस के लिए फॉर्मूला, इसके लिए फॉर्मूला, इसके लिए ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितनी है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितनी है, ये है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। इमेज कहाँ पे बन रही है, इमेज कहाँ पे बन रही है, इमेज कहाँ पे बन रही है, यहाँ पे बन रही है इमेज। क्या है ये पोजीशन, क्या है ये पोजीशन, वी वन है ये पोजीशन, वी वन है ये पोजीशन, क्या है ये पोजीशन, वी वन है। और आर कैसा है इसके लिए, आर वन पॉजिटिव है, आर वन पॉजिटिव है, ठीक है। एक्सप्रेशन मैंने लिखा म्यू टू, यानी लाइट कहाँ पे जा रही है, लाइट कहाँ पे जा रही है, लाइट लेंस में जा रही है मेरे भाई, लाइट लेंस में जा रही है, लाइट लेंस में जा रही है, लाइट लेंस में जा रही है। तो हमने लिख दिया लाइट कहाँ पे जा रही है, म्यू टू यानी कि mu lens by V, V को मैंने लिखा V one minus mu one यानी mu medium divided by U, U को अभी मैंने लिखा यू, ठीक है, equal to mu two minus mu one, mu two यानी म्यू टू यानी ये, ये lens minus mu one divided by, divided by R one. इसको देखो बस एक बार, मैं चाहता हूं आप इसको देखो और चैट में बताओ कि क्या ये इक्वेशन सही है। चैट में एक बार देख के बताओ कि क्या ये इक्वेशन सौ प्रतिशत सही है या इसमें आपको कोई गड़बड़ लग रही है। क्या ये इक्वेशन सही है या इसमें कोई गड़बड़ आपको लग रही है? सही तो सही लिखो, गड़बड़ तो गड़बड़ लिखो। सही अगर लग रही है तो डब्बे में डालते हैं, ठीक। ये किसके लिए है? ये है फर्स्ट सरफेस के लिए, फर्स्ट सरफेस। अब इक्वेशन हम लिख रहे हैं सेकंड सरफेस के लिए। सेकंड सरफेस के लिए हम इक्वेशन लिख रहे हैं फर्स्ट सरफेस, सेकंड सरफेस, ठीक है, फर्स्ट सरफेस, सेकंड सरफेस। मुझको एक बात बताओ कि सेकंड सरफेस को जब हम देखते हैं तो लाइट एक्चुअल में आ कहां से रही है? लाइट आ कहां से रही थी? लाइट यहां से आ रही थी। लाइट, सुनो मेरी बात ध्यान से, आ यहां से रही थी और जाना यहां पे चाहती थी, जाना यहां पे चाहती थी, चाहती थी वहां पे जाना, लेकिन चली गई यहां पे। तो ये है इंसिडेंट लाइट, ये है इंसिडेंट लाइट, इंसिडेंट लाइट ये है। कहां से आ रही है? कहां से आ रही है? सेकंड सरफेस के लिए कहां से आ रही है? लेंस से आ रही है। तो म्यू वन को म्यू लेंस लिख दिया। कहां पे जा रही है? कहां पे जा रही है? मीडियम में जा रही है। जो भी सराउंडिंग है ना, ये मीडियम है, ये मीडियम है, ये मीडियम है, ये मीडियम है, ये लेंस है, ये लेंस है। कहाँ पे जा रही है? मीडियम में जा रही है। कहाँ पे जा रही है? मीडियम में जा रही है। कहाँ पे जा रही है? मीडियम में जा रही है, मीडियम में। अच्छा, ये जो पॉइंट है ना I one, ऐसा लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि रेज, रेज जो है, अगर ये, ये लेंस नहीं होती, ये कर्व्ड सरफेस नहीं होती, तो लाइट वहां पे जाके गिरती। उसको मैं कंसिडर कर रहा हूं एज दी वर्चुअल ऑब्जेक्ट। और ये बनी हमारी फाइनल इमेज। तो ये डिस्टेंस को मैंने कह दिया इमेज डिस्टेंस, जिसको मैंने v कह दिया। फाइनल इमेज कहाँ बन रही है? फाइनल इमेज यहाँ बन रही है, इसको मैंने v कह दिया। और ये वर्चुअल ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस को, इसको मैंने v1 कह दिया। और ये है u। बस इनमें ही खेल होने वाले हैं पूरे। अब इसकी इक्वेशन तुम लिख के दिखाओ मेरे को, पॉज करो और इसकी इक्वेशन लिख के दिखाओ। सेकंड सरफेस की इक्वेशन लिख के दिखाओ, पॉज कर लो, पॉज कर लो सभी लोग, जल्दी पॉज करो। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आपने लिखी। क्या इक्वेशन है? Mu two by V. Mu two यानी जिस में जा रही है, किस में जा रही है? मीडियम में जा रही है, है ना। सेकंड सरफेस के लिए लिख रहा हूं मैं, सेकंड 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 इंटरफेस के लिए लिख रहा हूं। Mu two by V, mu two यानी जिसमें जा रही है, किस में जा रही है? मीडियम में जा रही है, by V. Mu two by V, V को वी लिख दिया मैंने, माइनस म्यू वन यानी mu lens by U, U को we one लिख दिया, इक्वल टू म्यू टू यानी medium minus lens divided by R two. इस इक्वेशन को ध्यान से देखेंगे सभी लोग और बताएंगे चैट में कि सही है या गलत है। या तो ये बता दो कि कितने लोगों ने यही इक्वेशन लिखी, कितने लोगों ने दोनों इक्वेशन मेरे बताने के पहले ही लिख ली थी।
कितने लोगों ने दोनों इक्वेशंस मेरे बताने के पहले ही लिख ली थी? लिख ली थी? तो अब मैं mu medium minus mu lens को, म्यू मीडियम माइनस लेंस को, मतलब इसी इक्वेशन को मैं ऐसे भी लिख सकता हूं क्या? Mu m by v minus mu L by V one equals to minus का mu L minus mu m divided by R two, ऐसे लिख सकता हूं क्या? क्यों गुरु, ऐसे लिख सकते हैं क्या? तो इसको मैं इक्वेशन नंबर वन और इसको मैं इक्वेशन नंबर टू ऐसा बोल सकता हूं। तो अब मैं दोनों इक्वेशंस को ऐड करने जा रहा हूं। ब्लैंक पेज, ब्लैंक पेज खत्म हो गए हमारे, पेज खत्म हो गए क्या? हम्म हम्म <coughs> हाँ जी, तो adding equation one and two, adding equation number one and equation number two, equation number one और इक्वेशन नंबर टू को ऐड कर दो। पहली फुर्सत में mu L by V one, mu L by V one cut जाएंगे, so mu m by V minus mu m by U, mu m by V minus mu m by U equals to mu L minus mu m by R one minus mu L minus mu m by R two, है ना। तो mu L minus mu m मैंने ले लिया है कॉमन और अंदर बच रहा है one by R one minus one by R two, देख रहे हो क्यों? ठीक है, अब यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, यहाँ पे हमने लिख दिया म्यू एम को कॉमन निकाल दिया हमने, म्यू एम को कॉमन निकाल दिया, तो ये बना one upon V minus one upon U equals to mu m common निकाल के डिवाइड में भेजो, ये बना mu L by mu m minus one bracket one by R one minus one by R two. Okay, ठीक है, one by V minus one by U equal to mu L by mu m minus one bracket one by R one minus one by R two. अब आपको मालूम है, अब आपको मालूम है कि जब, जब ऑब्जेक्ट को रख दिया जाए इन्फिनिटी पे तो फाइनल इमेज बनती है फोकल लेंथ पे, है ना। ये बात हमें मालूम है किसी भी लेंस के लिए, और जिस प्रकार की सिचुएशन अभी हमने ली है कॉन्वेक्स लेंस की, तो हम ये कह सकते हैं कि अगर हमने ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पे रखा है, यानी पैरेलल रेज आ रही हैं, तो वो कहाँ जाके मिलेंगी? वो जाके मिलेंगी फोकस पे। इतनी बात की जानकारी हमको बखूबी है। बहुत शानदार है ना, ये यहाँ पे इमेज बन रही है फाइनल। तो क्या मैं ये सब्सटीट्यूट करके v की वैल्यू f और ऐसे लिख सकता हूँ, one by F equal to mu L by mu M minus one bracket one by R one minus one by R two. ध्यान देने वाली बात यह है कि आर वन आर टू के कन्वेंशंस हमने अभी तक सब्सटीट्यूट नहीं किए हैं, तो इस एक्सप्रेशन में R one R two, R one and R two to be put और substituted with proper sign conventions. ठीक है, ठीक है, बात लिखिए, इतनी बातें काम की बातें हैं ये, बहुत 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 ज़्यादा बहुत काम की बातें हैं ये। लिख लिया भैया सबने? तो ये आ गया हमारे सामने लेंस मेकर फॉर्मूला। बेहतरीन था, बढ़िया था। बस ये ये एनालिसिस जो हमने की ना पहले, इस एनालिसिस में हमने जो टाइम स्पेंड किया, यही सब कुछ है, यही सब कुछ है। बाकी तो फिर क्या दो स्टेप में कर लिया पूरा हमने, दो स्टेप में तो पूरे खेल हो गए, दो स्टेप में तो पूरे खेल हो गए, है ना। बस ये ध्यान देने वाली बात थी, ये ध्यान देने वाली बात थी, ठीक है। चलिए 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 चलिए, बातें बढ़ाते हैं आगे, बातें बढ़ाते हैं आगे। मैग्निफिकेशन की चर्चा कर लेते हैं किसी लेंस के लिए। अगर मान लीजिए कि ये एक कॉन्वेक्स लेंस है, अगर मान लीजिए कि ये एक कॉन्वेक्स लेंस है और मैं एक रैंडम सिचुएशन ले रहा हूँ, मैं एक जनरल पोजीशन ले रहा हूँ, ए यार मैं एक जनरल पोजीशन ले रहा हूँ, है ना, ऑब्जेक्ट की। सुनिए, Centre of curvature focal length के बीच में यदि आपने ऑब्जेक्ट को रखा है, ये हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट है, तो इमेज कहाँ बनेगी? एक रे भेजिए पैरेलल, कहाँ से पास करेगी? फोकस से पास करेगी। दूसरी भेजिए ऑप्टिकल सेंटर से, बिना डिविएट हुए निकलेगी, और इमेज जो बनेगी कहाँ बनेगी? Beyond centre of curvature, beyond C बनेगी। तो ये इमेज बन चुकी है, और ये ऑब्जेक्ट है आपका। अब यहाँ पे आप डिफाइन कर रहे हैं मैग्निफिकेशन, तो मैग्निफिकेशन होता है height of image upon height of object, height of image upon height of object, okay, H I upon H O. Triangles अगर आप कंपेयर करें, सुन लीजिए, ट्रायंगल्स अगर आप कंपेयर करें, देखो ज़रा, देख रहे हो ये और ये, बस, ठीक है। क्या लिख सकते हो आप, क्या लिख सकते हो आप, आप लिख सकते हो tan theta equals to H O by U, tan theta equals to equals to क्या बन जाएगा वो, एच आई बाई वी। तो H I by H O का एक्सप्रेशन आ जाएगा V by U, H I by H O का एक्सप्रेशन आ जाएगा वी बाई यू. और अभी अभी आपने रिलेशन निकाला है, यहाँ पे अगर आप लेफ्ट हैंड साइड सुनो, यहाँ पे आप अगर दोनों इक्वेशंस के लेफ्ट हैंड साइड्स को कंपेयर करें तो वन अपॉन एफ को आप one upon V minus one upon U लिख सकते हैं, वन अपॉन एफ को आप one upon V minus one upon U लिख सकते हैं। तो आपने एक्सप्रेशन लिख दिया one upon F equal to one upon V minus one upon U. कैसे, ये कैसे लिखा आपने, ये आपने लिखा by comparing L H S of the equations, comparing the left hand side of both the equation, दोनों इक्वेशंस के लेफ्ट हैंड साइड आपने कंपेयर करके ये बात लिखी। और इसके बाद आपने मैग्निफिकेशन को लिख दिया, इसके बाद आपने मैग्निफिकेशन को लिख दिया v डिवाइडेड बाई यू, ठीक है। तो मैग्निफिकेशन के ही फॉर्मूले को आप लिख सकते हैं one by V equals one by F plus one by U, okay. तो वन बाई वी बन गया F plus U upon F into U, ठीक है। तो v की वैल्यू आपने रख दी F U upon F plus U, तो ये एक्सप्रेशन आ गया आपके सामने मैग्निफिकेशन का, F upon F plus. Same expression आप लोग, सेम एक्सप्रेशन आप लोग v के टर्म्स में भी, हाँ सेम एक्सप्रेशन आप लोग v के टर्म्स में भी ला सकते हैं, ओके, u की वैल्यू रख के। चलिए तो बातें बढ़ा देते हैं आगे। <clears throat> बातें बढ़ा देते हैं आगे। इमेज फॉर्मेशन हमको देखना है, इमेज फॉर्मेशन हमको देखना है, दिखा देता हूं आपको इमेज फॉर्मेशन। सभी लोग एक बार मैं वो डायग्राम्स बना के दिखा रहा हूं आपको, बस इन रूल्स का ध्यान रखना है, ये तीन रूल्स का ध्यान रखना है। पहला रूल कि यदि रे पास कर रही है ऑप्टिकल सेंटर से तो वो अनडिविएटेड पास करेगी। दूसरी बात, यदि रे पास कर रही है फर्स्ट प्रिंसिपल फोकस से और directed towards it, so it becomes parallel to the principal axis. मतलब, मतलब ये कि यदि, यदि ये एक लेंस है, यदि ये एक लेंस है और ये प्रिंसिपल फोकस है, रेज प्रिंसिपल फोकस से अगर निकल रही है तो रेज कैसे पास करेंगी? Parallel to the principal axis pass करेंगी, parallel to the principal axis pass करेंगी। ओके, तीसरी बात, तीसरी बात, ray passing parallel to the principal axis passes और appears to pass through the F2 after refraction through the lens. मतलब अगर rays parallel to the principal axis आ रही है तो कहां से पास करेंगी, कहां से पास करेंगी? सेकेंड प्रिंसिपल फोकस से, समथिंग लाइक दिस। ठीक है, क्लियर क्लियर, ठीक। चलिए, बस ये रूल्स ध्यान रखना है, बाकी तो इमेज फॉर्मेशन वही है जो आप लोग अभी तक देखते आए हो, दसवीं क्लास से आप देखते आ रहे हो। बना के दिखा देता हूं। अगर हमारे सामने सिचुएशन है <clears throat> कि ऑब्जेक्ट प्लेस किया हुआ है, ऑब्जेक्ट प्लेस किया हुआ है beyond centre of curvature, beyond centre of curvature, image कहाँ बनेगी, इमेज कहाँ बनेगी? ये ऑब्जेक्ट आपने रखा है beyond centre of curvature, rays गई पैरेलल, कहाँ से पास कर गई? फोकस से पास कर गई। दूसरी आपने भेजी समथिंग लाइक दिस, कहाँ से पास करी? देखो ज़रा, ऑब्जेक्ट है, ये क्या है? ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ये फोकस है, ये फोकस है, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ये निकली रेज पैरेलल, फोकस से पास हुई, ऑप्टिकल सेंटर से जो निकल रही है अनडिविएटेड पास हो रही है, है ना। तो बियॉन्ड सी आपने रखा तो इमेज कहाँ पे बनी? बिटवीन सी एंड एफ बनी। ऑब्जेक्ट आपने रखा, ऑब्जेक्ट आपने रखा कहाँ पे? ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट आपने पा-, आप, ऑब्जेक्ट आपने प्लेस किया, इमेज कहाँ पे बनी?
C and F कैसी बनी? रियल बनी, इन्वर्टेड बनी, डिमिनिश्ड बनी, है ना। ये मैं इसलिए करके दिखा रहा हूं ताकि आपका ब्रशअप हो जाए वापस। आठवीं दसवीं क्लास से देखते आ रहे हो तुम ये सब, टेंथ में भी देखी होंगी ये बातें, कोई नई बातें नहीं बता रहा हूं मैं, है ना। चलिए एक आधी और बना के दिखा लेता हूँ, ठीक है। बाकी आप लोग ट्राई करना, नहीं बने और बाकी के रे डायग्राम्स तो मुझको अगले सेशन में बताना, मैं बना के दिखाता हूँ, ठीक है। चलिए एक आधी और बना के दिखा देते हैं आप। जैसे हम लोग सिचुएशन ले लेते हैं कि आपने ऑब्जेक्ट को रख दिया कहाँ पे, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रख दिया। ये centre of curvature, focus, focus, centre of curvature. तो अगर आपने ऑब्जेक्ट को सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रख दिया तो इमेज कहाँ पे बनती है? वैसे तो हमको मालूम है कि सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही बनती है। बनाते हैं इसको, parallel to the principal axis भेजा, फोकस से निकली रेज, अब दूसरी ऑप्टिकल सेंटर से आपने भेजी, है ना, कहाँ पे बननी चाहिए? सी पे बननी चाहिए। फ्री हैंड डायग्राम बना रहे हैं इसलिए थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है। ये पॉइंट सी है। फ्री हैंड बना रहे हैं ना यार, अब स्केल स्केल लेके बनाता तो बात अलग होती, ठीक। चलिए अब अगर आपने ऑब्जेक्ट को रख दिया फोकल लेंथ और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में, ये केस आप बनाओ, और एक और केस एफ और ओ के बीच में अगर आपने ऑब्जेक्ट को रखा तो कहाँ पे इमेज बनेगी। दो केसेस आप ट्राई करना, ठीक है। आखिरी केस जिसकी मैं बात कर रहा हूँ यही सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी का काम आने वाला है हमारे Optical Instruments में। एक पैरेलल भेजोगे, एक पैरेलल रे भेजोगे, कहाँ से निकलेगी? फोकस से निकलेगी, फोकस से निकलेगी, दूसरी भेजोगे ऑप्टिकल सेंटर से अनडिविएटेड निकलेगी, ओके। पीछे एक्सटेंड करोगे, पीछे एक्सटेंड करोगे, इमेज बनाओगे। कंप्लीट करना रे डायग्राम्स, और अगर आपको रे डायग्राम्स बनाने में दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन में बताना। अरे रे डायग्राम्स फिर से बनाएंगे हम लोग अगले सेशन में। तब तक के लिए आपको टास्क दे के रखा है मैंने। क्या टास्क दे के रखा है? अब आज का टास्क ध्यान से सुन लो। आज का टास्क डिराइव थ्री टाइम्स। क्या क्या डिराइव करना है? Three times refraction at curved surfaces, lens makers formula and draw all ray diagrams. ठीक है, करना है आपको ये बनाने सारे रे डायग्राम्स वगैरह, कंप्लीट करने सारे रे डायग्राम्स, ठीक है। तो इतना टास्क है आपके लिए। मिलते हैं अब अगले सेशन में, तब तक के लिए सभी लोग अपना ध्यान रखिए। Okay, tata, bye, thank you.